नमस्कार दोस्तों मैं मोहित यादव आप सभी का स्वागत करता हूं इसके लिए यू के इस लर्निंग प्लाटफॉर्म में दोस्तों आज जो मैं आपसे सवाल करने जा रहा हूं वहां आज की आधुनिक दुनिया से जुड़ा हुआ है तो मेरा सवाल है कि आप लोगों को पता है सबसे पहला कम्प्यूटर का आविश्कार किस देश ने किया था बहुत लोगों का जवाब होगा शायद अमेरिका शायद यूरोप का कोई देश या फिर क्या पता इंडिया नहीं किया हूं परन्तु इसका सही जवाब है चाइना जी हाँ ये वही सवाल है जो कई बार ट्रिपल सी इग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है चली अच्छा दूसरा सवाल क्या आपको पता है कि आप लोग जो कंप्यूटर सिस्टम इस्तमाल करते हैं विंडो वो कौन से प्लैटफॉर्म पर आधारित है इसका सही जवाब है सिंगल यूजर इंटरफेस प्लैटफॉर्म पर आधारित है विंडोस तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो रोज मररा की जिंदगी में हमारे आखों के सामने होते हैं हम ध्यान नहीं देते परंतु वही examinations में आते हैं अच्छा क्या आपको पता है जो developers होते हैं वो Linux का operating system इस्तमाल करते हैं और Linux के ही operating system को open source operating system कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जब आप कोई coding करते हैं या कोई program लिखते हैं तो इसका मालिकाना हक किसी के पास भी नहीं है जो भी व्यक्ति यहाँ पर लिखना या programming करना जानता है वो आसानी से इस पर access करके वो जो programming लिखी हुई है उसको और change करके अपने लिए use कर सकता है तो या कैसे possible होता है या फिर ये क्यों होता है ऐसे ही बहुत सारे सवाल हैं जो आपके triple C examinations में पूछे जाते हैं या फिर computer से related examinations में पूछे जाते हैं जब आप किसी job interview के लिए जाते हैं या फिर उसकी तयारी कर रहे होते हैं तो इन सब के बारे में ना कोई book बताती है ना कहीं theory में लिखा हुआ है यहाँ वो चीजें हैं जो आपको practical के साथ में समझ में आती हैं तो आप लोगों की इसी परिशानी को देखते हुए आप लोगों के लिए जिससे आपकी तयारी हो सके पहले से अधिक बहतर वहाँ भी बिना किसी रुकावट के तो इस को अभी सब्सक्राइब करने के लिए स्किलिंग यू की आप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से और साथ ही साथ ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए इसकिलिंग यू के चैनल को जिससे आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहे और अपनी लर्निंग को करें पहले से और ज्यादा बहतर आप लोगों की आगे की लर्निंग के लिए बेस्ट विशिस और अभी के लिए ठैंक यू एड कीप लर्निंग